नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मनोज। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल MS Tech Studio. तो दोस्तों आज मैं आपके सामने एक और नया वीडियो लाया हूं और इस वीडियो के अंदर दिखाने वाला हूं tata safari का Top Model. तो इस Top Model में क्या-क्या दिया गया है सारी इसके अंदर डिटेलिंग में बात करेंगे। और आप जो कलर देख रहे हो ग्रे कलर के अंदर देख रहे हो और इसका लुक वाइज बहुत ही शानदार लुक है। यानी एसयूवी जितनी भी गाड़ी आ रही है उनमें सबसे बिल्ड क्वालिटी में बहुत ही शानदार गाड़ी है और प्राइस भी सही है। और जैसे इसकी हेडलाइट की बात की जाए तो देखो यहाँ पे बीचों बीच में सफारी का बैज दी गई है। हेडलाइट और फॉग लाइट के बीच में आपको एक LED day night running light मिल जाएगी। यहाँ पे एक साइड से दूसरी साइड इसके अंदर स्ट्रिप दी गई है एलईडी के अंदर। और यहाँ पे आप नीचे देखोगे फॉग लाइट और हेडलाइट हैं वो आपको एलईडी के अंदर मिलेगी। और ये ग्रिल दी गई है क्रोम के अंदर, इसके अंदर फिनिशिंग दी गई है सिल्वर कलर की। और ग्रिल के ऊपर tata का लोगो और कैमरा दिया गया है। ये थ्री डी डिग्री आप व्यू देख सकते हो। पार्किंग सेंसर मिल जाएंगे दो फ्रंट के अंदर आपको। यहाँ पे यदि ग्राउंड क्लियरेंस की बात की जाए तो 205 एम एम ग्राउंड क्लियरेंस दिया गया है। यानी एक ही शानदार लुक में अच्छी एसयूवी आपको लेनी हो सेवन सीटर तो tata safari पे आप जा सकते हो। अब देखो यहाँ पे टायर सेक्शन की बात की जाए तो अपन टायर सेक्शन दिखाते हैं। ट्यूबलेस टायर मिलेंगे, एलॉय व्हील के अंदर मिलेंगे आपको। यानी दोस्तों इसके टायर सेक्शन की बात की जाए तो 245 बाई 55 और 19 रेडियस का इसका टायर दिया गया है। और यहाँ पे ये सस्पेंशन दिए गए हैं। फिर साइड में डोर पे देखा जाए तो सफारी की बैज दी गई है क्रोम के अंदर। और यहाँ पे आपको मिरर मिल जाएंगे एडजस्टेबल ओ आर बी ए में। और इसके अंदर कैमरा भी दिया गया है और टर्न इंडिकेटर भी इसी के अंदर मिल जाएंगे आपको। क्रोम के अंदर डोर हैंडल मिल जाएगा बाहर का, और अंदर का भी आपको दिखा देता हूँ खोल के एक बार। तो इस तरीके का इसका लुक है। और यहाँ पे देखो बोतल रखने के लिए स्पेस, और ऊपर की साइड में आपको क्रोम के अंदर डोर हैंडल और पावर विंडो बटन, ये ग्रिप पे बढ़िया हैंडल दिया गया है। और स्पीकर मिल जाएंगे आपको यहाँ पे, और ऊपर आपको ट्यूटर मिल जाएगा। और यहाँ पे देखा जाए जैसे सीट की एडजस्टेबल की और वेंटिलेटेड आपको सीट मिलेगी, एडजस्टेबल सीट है, सिक्स वे एडजस्टेबल। और ये आपको सीट मिलेगी जो लेदर के अंदर मिलेगी। आप इसको यहाँ पे ग्लव्स बॉक्स मिलेगा, अच्छा खासा लैंप के साथ में अच्छा खासा स्पेस है। देखो डैशबोर्ड भी बहुत ही शानदार है इसका लुक, यानी दोस्तों आपको इससे बहुत ही इतनी शानदार है कि आपको देखते ही इससे प्यार हो जाएगा।
ये देखो दोस्तों, यहाँ पे पीछे का रियर डोर हैंडल खोल के मैं दिखा देता हूँ। ये स्पीकर दिए गए हैं और बोतल वगैरह के लिए थोड़ा सा स्पेस वगैरह दिया गया है यहाँ पे। और यहाँ पे डोर हैंडल दिया गया है क्रोम के अंदर, पावर विंडो के बटन दिए गए हैं, हैंडल दिया गया है। और यहाँ पे एक धूप से बचने के लिए वाइजर दी गई है, देखो धूप से बचने के लिए ये। अपन यहाँ पे आप देखते हैं JBL के आपको सारे स्पीकर JBL के मिलेंगे, यानी चारों डोरों में आपको चार स्पीकर दो ट्वीटर मिल जाएंगे और सब ऊपर भी मिलेगा। यहाँ पे यदि स्पेस की बात की जाए तो अच्छा खासा स्पेस दिया गया है। रियर एसी वेंट भी मिल जाएगा। इसमें आपको आर्म रेस्ट मिल जाएगी, कप होल्डर मिल जाएंगे। यदि आर्म रेस्ट के अंदर होल्डर जगह है स्पेस रखने के लिए। और यहाँ पे सनरूफ मिल जाएगा, पैनारोमिक सनरूफ मिलेगा, अच्छा खासा खुलता है ये, ये देखो। और यहाँ पे आपको चार्जिंग पोर्ट भी मिल जाएंगे, अच्छा खासा स्पेस है। और पीछे की रो की बात की जाए तो कुछ इस तरीके से पीछे इसको नीचे करके और पीछे की रो है। इस पे बड़े आदमियों का इतना नहीं कह सकते कि मेरे जैसा, जैसे आपकी छः फीट हाइट है तो वो प्रॉपर बैठ पाएगा, लेकिन ठीक ठाक है, यानी आराम से बच्चे दस बारह साल के बच्चे आराम से बैठ सकते हैं। तो एसी वेंट के यहाँ पे कंट्रोल मिल, मिल जाएंगे। पीछे चार्जिंग पोर्ट भी दिए गए हैं, ये एसी वेंट दिए गए हैं, यानी लुक वाइज और आर्म रेस्ट भी दिए गए हैं इसके अंदर। ये देखो स्पेस, यानी लुक वाइज बात की जाए तो बहुत ही अच्छी गाड़ी है tata safari. tata ने बहुत ही शानदार गाड़ी निकाली है। अब इसको अपन फोल्ड करके ऐसे अब पीछे देखते हैं। पीछे की साइड देखा जाए तो आपको जैसे टेल लाइट की बात की जाए तो टेल लाइट आपको एलईडी के अंदर मिलेगी और एक स्ट्रिप दी गई है, एलईडी के अंदर ही मिलेगी आपको ये स्ट्रिप। एक साइड से दूसरी साइड स्ट्रिप जाती है जो लाइट जलती है इसके अंदर, एलईडी के अंदर मिलेगा आपको इसमें सब कुछ, ज़्यादातर सारा इसके अंदर एलईडी के अंदर है। ये देखो स्पेयर व्हील व्हील यहाँ पे मिल जाएगा। ग्राउंड क्लियरेंस अपन 205 mm का मिलता ही है। और यहाँ पे दो पार्किंग सेंसर भी मिल जाएंगे आपको, दो पार्किंग सेंसर। और ऊपर की साइड बात की जाए तो tata safari की बैज मिलेगी। tata safari की यहाँ पे देखो क्रोम के अंदर बैज दी गई है। ऊपर की साइड tata का लोगो और कैमरा दिया गया है, ये देखो। और ऊपर आप डिफॉगर और वाइपर मिल जाएगा और ऊपर शार्कफिन एंटीना मिल जाएगा। ओपन नहीं हो रही है तो कोई दिक्कत नहीं है, अपन ने पीछे का मैंने दिखा दिया था इसको। जैसे सीटों को अपन फोल्ड कर देंगे तो आपको 420 लीटर का आपको बूट स्पेस मिलेगा इसके अंदर। ये शायद ओपन नहीं हो रही है, इसकी बैटरी डिस्चार्ज हो चुकी है।
अब अपन आगे चलते हैं और आगे का देखते हैं आगे क्या-क्या दिया गया है। और आपको गाड़ी, कोई भी गाड़ी लेनी है तो कॉन्टैक्ट नंबर इसके अंदर दिए गए हैं शोरूम के, आप जाके कॉल करके सारी डिटेल ले सकते हो। यहाँ पे फ्यूल टैंक है, 50 लीटर इसके अंदर फ्यूल आता है। ये देखो लुक वाइज में बहुत ही शानदार गाड़ी है। अब यहाँ पे अपन क्रोम के अंदर डोर हैंडल ओपन करके देखते हैं। ये देखो बहुत ही शानदार, मतलब ये खुलता भी बहुत सही तरीके से है। यहाँ पे आपको बोतल रखने के लिए स्पेस वगैरह मिल जाएगा। स्पीकर यहाँ पे JBL के स्पीकर मिलेंगे इसके अंदर, चारों डोरों में ट्यूटर मिल जाएंगे, स्पीकर मिल जाएंगे और सब ऊपर भी मिलेगा इसके अंदर। ये आपके पावर विंडो के बटन, डोर हैंडल और लॉक अनलॉक के बटन दिए गए हैं। यहाँ पे क्रोम के अंदर डोर हैंडल मिलेगा। अब जैसे ड्राइविंग सीट की बात की जाए तो 8 वे एडजस्टेबल ड्राइविंग सीट है, वेंटिलेटेड सीट है और इसमें एक फंक्शन है कि आप 3 वे में इसको एडजस्ट कर सकते हो। ये ऑटोमेटिक आप अपने हिसाब से एडजस्ट हो जाएगी। मेमोरी फंक्शन है, यानी आप 3 हिसाब से इसको एडजस्ट करते हो। यहाँ पे स्टॉप स्टार्ट ऑन ऑफ का बटन दिया गया है। ये स्टीयरिंग के ऊपर बीचों बीच इसमें tata का लोगो आता है। कंट्रोलर दिए गए हैं, ये वाइपर और लाइट के दोनों तरफ कंट्रोलर दिए गए हैं यहाँ पे। और इसका जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है वो आपको फुली डिजिटल मिल जाएगा। लुक वाइज बहुत ही शानदार है। ये देखो टच स्क्रीन है, 10 इंच की इसकी टच स्क्रीन है डिस्प्ले। यहाँ पे आगे सब वूफर दिया गया है, आर्म रेस्ट, अच्छा खासा स्पेस है, चार्जिंग पोर्ट भी दिया गया है इसमें। और यहाँ पे कप होल्डर दिए गए हैं, कुछ भी आप बोतल वगैरह रख सकते हो। ये पार्किंग का बटन है, ऑटोमेटिक पार्किंग है और ऑटोमेटिक आप मॉडल देख रहे हो। यहाँ पे ड्राइविंग मोड दिए गए हैं, ये ड्राइविंग मोड दिए गए हैं यहाँ पे। और आपको चार्जिंग पोर्ट वगैरह यहाँ पे मिल जाएंगे, ठीक ठाक स्पेस है। ऊपर की साइड देखें तो यहाँ पे कंट्रोलर दिए गए हैं एसी के और बटन वगैरह सब कुछ यहाँ पे मिल जाएंगे। एसी वेंट दिया गया है, टच स्क्रीन डिस्प्ले मिलेगी। यहाँ पे सनरूफ के बटन दिए गए हैं, लाइट के लैंप जो हैं उसके भी बटन। इस तरीके का सनरूफ खुलता है। तो दोस्तों इस तरीके से मैंने इस वीडियो के अंदर सारी डिटेल बता दी गई है। आपको कोई भी गाड़ी परचेस करनी हो, कोई भी डिटेल लेनी है तो शोरूम के नंबर डाले हुए हैं, कॉन्टैक्ट नंबर डाले हुए हैं। और दोस्तों अब अगले वीडियो में मिलते हैं।
भाई साहब कुछ हो रहा है ना।
नमस्कार, जय हिंद।
अपने लफड़ा नहीं मांगते।